आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Good morning students, तो आज का मारा Question है Calculate the Energy Released in the Fission Reaction तो मारे पास एक Nuclear Fission का Reaction दे रखा है Here are some Atomic and Particle Masses तो हमें Particles की Masses के बारे में दे रखे हैं तो अब हम देख सकते हैं कि हम इसमें से Energy कैसे निकालेंगे यह बात पता है जो Energy Released होती है तो बेसिकली Delta M C² के बराबर होती है जहांपे Delta M क्या है जो Mass Destroy हुआ होगा इस पूरे Reaction में Mass Destroyed उसी की Equivalent Energy Convert होई होगी ना ठीक है अब Mass कितना Destroy होगा Initially कितना Mass था Mass of Uranium Plus Mass of Neutron अब माइनस करो Mass of Cs माइनस Mass of Rb माइनस Mass of Neutron लेकिन 2 ताइमस इंटू C² ठीक है तो मैं इसको ऐसा लिखना हूँ M U माइनस M N ठीक है यह M N F इदर माइनस 2 M N माइनस M Cs माइनस M Rb इंटू C² अब बस मुझे values को पुट करना है कि करके और अपना answer हो जाएगा M U हमें दे रखा है 235.04392 माइनस Mass of Neutron हमें दे रखा है 1.00866 ठीक है माइनस M Cs हमें दे रखा है 140.91963 माइनस Mass of Rb 92.92157 ठीक है यह सारी units U में है तो यहाँ पर U इंटू C² लिख देते हैं ठीक है अब तो काम almost होई गया तो इस पूरी चीज़ के साथ यह जो U multiply हो रहा है इसकी जगा हम लिख सकते हैं 931.5 मेगा electron volt पर C² ठीक है इससे हमारे calculations easy हो जाती है बुट कर देते हैं directly तो हमें values मिलती है इस पूरी values को लिख लेते हैं 235.04392-1.00866-140.91963-92.92157 और यहां यह हो जाएगा 9 यह लो इन्टू आंसर में मेगा electron volts क्योंकि C² से C² कैंसल हो गया होगा इस पूरी चीज़ को solve करते हैं तो हमें जो value मिल जाती है वो है 181 मेगा electron volts तो इसका मतलब इस process में इस nuclear fusion reaction में हमारी इतनी energy release हो गयोगी तो I hope questions अब को समझ में आ गया होगा Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप या whatsapp कीज़े अपने doubts 8-400-400-400 पर